Hi everyone, I hope आपने ये जो टेबल है ये अपनी एनसीईआरटी की बुक में ज़रूर देखी होगी और ये टेबल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इससे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे कि आप इस पूरी टेबल को याद रख सकते हो। ये टेबल आपको मिलेगी in eleventh NCERT chapter breathing and exchange of gases. तो अब मैं स्टार्ट करती हूँ। देखो, सबसे पहले याद रखो कि कौन कौन सी रेस्पिरेटरी गैसेज हैं। तो दो रेस्पिरेटरी गैसेस होती है, एक होता है ऑक्सीजन, दूसरी होती है कार्बन डाइऑक्साइड। अब नॉर्मली जो हम पढ़ते हैं ब्रीथिंग में या रेस्पिरेशन में क्या पढ़ते हैं, क्या ग्रेडियंट होता है, हायर से लोअर की तरफ जाता है। एंड एक सिंपल सा रूल है कि जहाँ पर ज़्यादा होगा वहीं से तो कम की तरफ जाएगा। अब जिसके पास खुद ही कम है वो थोड़ी ज़्यादा की तरफ जा सकता है, मतलब कुछ कंडीशंस में जाता भी है बट उसमें हमें एनर्जी प्रोवाइड करनी पड़ती है। बट यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो गैसेज है वो हायर से लोअर की तरफ जाती हैं सिंपल डिफ्यूजन के थ्रू। तो इस तरीके के जो ट्रांसपोर्ट होता है उसको डिफ्यूजन कहते हैं। तो सबसे पहले ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड कितनी होती है एटमॉस्फेयर में, ये हमें ध्यान रखना है। तो जो ऑक्सीजन है वो होती है एटमॉस्फेयर में ज़्यादा, दैट इज़ 159, एंड कार्बन डाइऑक्साइड होती है 0.3। मतलब हमने हमेशा क्या किया है, हम ऑक्सीजन को, क्योंकि ऑक्सीजन ज़्यादा होती है एटमॉस्फेयर में इसलिए हम उसको अंदर की तरफ इनहेल करते हैं, और क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है इसलिए हम उसको एक्सपायर करते हैं। नाउ एट अब क्या होता है, एयर जो है आती है एटमॉस्फेयर से। सबसे पहले मान लो ये एक एटमॉस्फेयर है, यहाँ पर गैसेस हैं, तो यहाँ पर ऑक्सीजन जो है वो 159। अब सबसे पहले कहाँ जाएगी, एटमॉस्फेयर के बाद नेक्स्ट ए याद रखना, दैट इज एल्व्यूलाई। एल्व्यूलाई क्या होते हैं, आई होप सबको पता होगा। लंग्स में ऐसे बैग लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनको हम एल्व्यूलाई बोलते हैं। तो अब एटमॉस्फेयर से एल्वियोलाई तक आते आते इसका जो प्रेशर है वो कम हो जाता है, तो ये हो गया 104। बट ये भी ए से है और ये भी ए से है, इसलिए दोनों में 100 100 है, ये ध्यान रखना, 100 से ज़्यादा है, ठीक है। उसके अलावा जो एल्वियोलाई में कार्बन डाइऑक्साइड है वो ऑफ कोर्स ज़्यादा होगी in comparison to atmosphere. But मैं ऐसा करती हूँ, पहले बार पहले आपको सिर्फ ऑक्सीजन समझा देती हूँ, ठीक है। तो एटमॉस्फेयर में थी ऑक्सीजन ज़्यादा थी, एल्वियोलाई में आई थोड़ी कम हुई, कितनी हो गई 104। अब उसके बाद ये जाएगी ब्लड में, एल्वियोलाई के बाद नाउ ऑक्सीजन जाएगी ब्लड में। अब सबको पता है ब्लड हमारा दो टाइप का होता है, एक होता है डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और दूसरा होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में तो अपने आप पता चल रहा है कि इसमें ऑक्सीजन की कमी होगी, तो यहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होगी, कम, दैट इज 40 एंड ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कितनी होगी? 95। तो कैसे ध्यान रखोगे? सबसे ज़्यादा एटमॉस्फेयर में, फिर एल्वियोलाई में और फिर ऑक्सीजनेटेड ब्लड में, ठीक है। एंड टिश्यू में और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड की वैल्यू सेम रहती है। सो डीऑक्सीजनेटेड एंड टिश्यू में सेम रहेगी। तो आई होप आपको ऑक्सीजन का जो भी प्रेशर है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। नाउ हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करेंगे। अब कार्बन डाइऑक्साइड हम अंदर से बाहर की तरफ भेजते हैं, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड हमारी बॉडी में ज़्यादा होती है। मतलब सबसे ज़्यादा कहाँ होगी? ये होगी सबसे ज़्यादा हमारे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में और टिश्यूज़ में, just opposite to, just opposite to oxygen, ठीक है। तो यहाँ पर देखो 45 एंड 45 एंड एल्वियोलाई में और ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कार्बन डाइऑक्साइड सेम होती है। कैसे ध्यान रखोगे? Carbon dioxide deoxygenated blood and tissue में सेम होगी, कितनी होगी? 45, क्योंकि वो हमारे बॉडी से बाहर की तरफ जानी है। एंड ऑक्सीजनेटेड में और एल्वियोलाई में होगी 40 और बाहर होगी सबसे कम 0.3। तो आई होप कि इस वीडियो के थ्रू आपको ये अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये चीज़ें समझनी है आपको तो आपको थोड़ा बहुत फोकस करके ही सुनना पड़ेगा। इसके अलावा अगर आपका कोई और कन्फ्यूजन है you can ask me in the comment section, मैं उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी। Do not forget to subscribe this YouTube channel.